Hello my dear friends, welcome to this video lecture. और आज के वीडियो लेक्चर में हम rrb, ntpc, rrb के किसी भी एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले जनरल अवेयरनेस के topic Indian polity and governance से रिलेटेड टॉपिक पे बात करेंगे। किस टॉपिक्स पे बात करेंगे ये चाहे वो Fundamental Rights हो, चाहे फंडामेंटल ड्यूटीज़ हो, चाहे directive principles of state policy हो, चाहे सिटीजनशिप हो, आने वाले टाइम पे हम बारी-बारी से हर पॉइंट पे डिस्कस करेंगे। उसमें से इम्पॉर्टेंट हमें क्या रखना है उस चीज़ को हमें याद रखना है, क्योंकि एग्ज़ाम के टाइम पे हमको ये चीज़ याद रखनी है कि हमको पीसीएस और UPSC लेवल की तैयारी करके नहीं जानी है। रेलवे बोर्ड में आपसे कोई भी क्वेश्चन एक मिनट से कम के क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। और आपको इतना ट्विस्ट करके नहीं जाना है कि इतना आपको पढ़ के चले गए कि बस polity के क्वेश्चन बनाने गए हैं, आप कंपटीशन निकालने गए हैं, आप वहाँ टॉपर बनने नहीं गए हैं। टॉपर बन जाए तो सो फार सो गुड। तो आइए Fundamental Rights की हम बात करते हैं। Fundamental Rights क्यों बनाए गए? Fundamental Rights इसलिए बनाए गए क्योंकि एक ऐसा भी दौर था कि राजा जो था होता था वो किसी भी तरह की मनमानी हरकतें लागू कर देता था, कभी कुछ तो कभी कुछ, कभी कुछ, कभी कुछ। इससे क्या होता था, आम जन को बहुत दिक्कत होती थी, इससे आम जन को बहुत सारी दिक्कतें होती थी, ठीक है। उनके जो राइट्स थे वो भी वायलेट होते थे। तो ये सब देखते हुए Fundamental Rights मोतीलाल नेहरू ने सोचा और फॉर्मेट किया। Fundamental Rights बने। Fundamental Rights Article 12 से लेके Article 32 तक है, हालांकि 35 तक है, मगर मेंशन हम लक्ष्मीकांत देखेंगे Article 32 तक ही है। Article 12 से स्टार्ट होता है फंडामेंटल राइट। और फंडामेंटल राइट किस पार्ट में आता है Indian Constitution में? तो फंडामेंटल राइट Indian Constitution के पार्ट 3 में आता है। ये याद रखेंगे कि क्वेश्चन एमसीक्यू आपसे पूछ दे कि आपसे ये पूछे कि पार्ट 3 में कौन से आता, क्या क्या आता है, तो फंडामेंटल राइट आता है पार्ट 3 में। ये चीज़ एमसीक्यू के लिए याद करनी बहुत ज़रूरी है। अब हमें हमारे लिए Article 12 से लेके Article 32 तक जानना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी में Article 12 क्या कहता है? Article 12 का आप देखेंगे definition of state. Definition of state, state क्या है? State जो है वो चार पार्ट में डिफाइन किया गया है। State एक बॉडी होती है, अथॉरिटी होती है, जिसको चार पार्ट में आपको बताया गया है। कौन कौन से स्टेट रहेंगे, उसके अंदर कौन कौन से स्टेट के अंदर कौन कौन सी बॉडी रहेंगी, ठीक है। जो कि इसलिए बनाया गया कि अगर कोई भी सिटीजनशिप या फंडामेंटल राइट को वायलेट करे तो आप उसके खिलाफ रिट कोर्ट में जाके दाखिल कर सके, जुडिशरी उसके ऊपर कार्रवाई कर सके। तो ये इसके बॉडी कौन कौन से स्टेट की, स्टेट डिफाइन किसको किसको किया गया? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या है? पार्लियामेंट।
पार्लियामेंट में कौन कौन आता है? लेजिस्लेटिव एंड एग्जीक्यूटिव। अच्छा, लेजिस्लेटिव एग्जीक्यूटिव कौन होता है? इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। लेजिस्लेटिव बॉडी एग्जीक्यूटिव बॉडी क्या होती है? तो लेजिस्लेटिव बॉडी मेरे भाई मेरे लाल ये वो होती है जो हमारे द्वारा चूज करके जाती है, that is a legislative body. Election होता है जो हम लोग चूज करके वहाँ भेजते हैं पार्लियामेंट में, ठीक है, चाहे वो स्टेट असेंबली में, वो लेजिस्लेटिव बॉडी के अंदर आते हैं। एग्जीक्यूटिव स्टेट का गवर्नर और चाहे सेंटर का वो प्रेसिडेंट, वो एग्जीक्यूटिव में आएंगे, एग्जीक्यूटिव बॉडी। तो स्टेट कौन कौन से डिफाइन किए गए हैं? Government of India parliament, government of state, government of state, legislative, executive, state के अंदर भी होता है, पार्लियामेंट के अंदर भी होता है, लेजिस्लेटिव एग्जीक्यूटिव। तीसरा है लोकल बॉडी। लोकल बॉडी क्या है? लोकल बॉडी के अंदर आपके आएंगे panchayat, municipalities and district board. ये लोकल बॉडी जो ग्राउंड फ्लोर पे आके काम करते हैं, ठीक है, जिनको डिफाइन सेक्शन थ्री क्लॉज वन के अंदर किया गया है, पंचायत हो चाहे म्यूनसिपालिटीज हो, वो लोकल अथॉरिटी है। अगर ये किसी भी तरह का लॉ फंडामेंटल राइट वायलेट करेंगे तो ह्यूमन बीइंग, हम और आप जैसे लोग जा सकते हैं कोर्ट में, इनके खिलाफ दाखिला दे सकते हैं कि भाई देखिए हमारे घर का नाली नहीं बन रहा है, हमारे घर का सड़क नहीं बन रहा है, तो हम जाएंगे इनके खिलाफ दाखिल कर देंगे कंप्लेन, ठीक। अब ये तीन बॉडी तो समझ में आती है, मगर एक अदर अथॉरिटी भी है जो कि लॉ वायलेट कर सकती है, चाहे वो कमर्शियल इंडस्ट्रीज हो। कमर्शियल इंडस्ट्रीज में आपके ओएनजीसी आएगा, गेल आएगा, भेल आएगा, ठीक, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड आए, आपको बिजली बिजली आ ही नहीं रही है आपके घर में, बिल आ जा रहा है मगर बिजली नहीं आ रही है, ऐसा बिहार में देखने को मिल जाता है। बिजली भले नहीं आ रहा है मगर प्री प्रीपेड मीटर लग गया है कि प्रीपेड मीटर, आप जब बिजली का पैसा भरेंगे तभी आपके घर की बिजली चलेगी, भले बिजली ना आए मीटर लगा दो। तो ये लोग भी ऐसी भी बॉडी जो आपके साथ मनमानी ना कर सके, आपकी राइट्स को वायलेट ना करे, आपको तकलीफ ना दे, इन लोग के खिलाफ भी स्टेट गवर्नमेंट्स ने इन लोग के लिए भी नियम बनाया। भाई लोग, आप लोग स्टैट्यूटरी नॉन स्टैट्यूटरी अथॉरिटी या कहो अदर अथॉरिटी में आओगे, और अगर आप लोग भी फंडामेंटल राइट वायोलेट किए तो ध्यान रखना आपके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है, आपके खिलाफ भी एक्शन लिया जाएगा, आप लोग को छूट नहीं मिलेगी। अगर गवर्नमेंट्स को नहीं छूट मिल रही, लोकल बॉडीज को नहीं मिल रही, तो आप ऐसा ना सोचें कि आप तेल नहीं देंगे और बिजली नहीं देंगे और आप मजा मारेंगे और आम जन जो है पैसा जमा करेगा, ऐसा नहीं होने दिया जाएगा। तो इसीलिए डिफिनेशन ऑफ स्टेट्स में उन बॉडीज़ को डिफाइन किया गया जिसको आम जन जान पाए।
ठीक है, सिटीजन जाने कि कौन हमारे राइट्स को वायलेट कर सकता है, किसके खिलाफ हम रिट्स डाल सकते हैं, ठीक, वो सारी चीजें किसमें बताई गई स्टार्टिंग के Article Fundamental Rights के Article 12 definition of state. State के अंदर वो सारी चीजें आ जाएंगी जो पार्ट थ्री और पार्ट फोर में है, यहाँ ऊपर मैंने लिखा, ठीक। इसी तरह हम बारी बारी से Fundamental Rights के हर Article को पढ़ेंगे, बेसिक जानकारी उसकी हासिल करेंगे, क्योंकि हम जब एग्जाम देने जाएंगे तो हमसे बेसिक बेस्ड क्वेश्चन आएगा जो कि उतने ही काफ़ी है। Article 12 आप यही जान रहे हैं बहुत है, ठीक है। अब इसके अंदर आप ये पढ़ने लगेंगे, केसेस पढ़ने लगेंगे, आप UPSC देने लगेंगे तो आपका हो चुका था एग्जाम। इसीलिए मैं कहता हूँ एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ना चाहिए, ठीक है। ज्ञानवर्धक च्यवनप्राश खा के ज्ञानवर्धक ज्ञान बढ़ाने लगेंगे तो गड़बड़ा जाएगा, ठीक है। एग्जाम ओरिएंटेड पढ़िए, केसेस पढ़ने की क्या जरूरत है यार। आप केसेस पढ़ रहे हैं, हर Article का केस पढ़ना शुरू कर दीजिए, तब इसी में आ जाएगा। और बाकी rrb का डेट आ गया ना, जूनियर इंजीनियर का डेट आ गया, दिसंबर में होने वाला, एएलपी टेक्नीशियन का आ गया, कुछ हफ्ता रुकिए, इसका ntpc का भी आ जाएगा। आप केसेस पढ़ते रह जाएंगे, आपका खुद केस बन जाएगा। Then don't waste time, use your memory, use your intelligence and just revise the articles, fundamental right हो चाहे directive principles of state policy हो, वगैरह वगैरह। तब तक के लिए जय हिंद।